मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज की इस वीडियो में हम poaceae या ग्रेमिनी फैमिली की सिस्टमेटिक पोजीशन उसके विशेष लक्षण Salient features और उसके कायिक लक्षणों के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी सिस्टमेटिक पोजीशन की। ग्रेमिनी फैमिली जो होती है, इसका जो नामकरण हुआ है, जो इसका जो नॉमनक्लेचर है, वो ग्रीक शब्द पोआ मतलब घास के आधार पर रखा गया है। बैंथम एंड हुकर के क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग इसका जो डिवीज़न होता है वो होता है एंजियोस्पर्मी सब डिवीज़न है मोनोकॉटिलिडनी जिसके अंदर एक दल पत्र पाया जाता है और जो पुष्प होता है, जो फ्लावर होता है, वो त्रितई प्रकार का फ्लावर पाया जाता है मोनोकॉटिलिडनी के अंदर। सीरीज़ या श्रृंखला जो होती है वो होती है ग्लूमेसी। ग्लूमेसी सीरीज़ के अंदर एक पुष्प होता है और, और सहपत्र के कक्षों में कक्ष में पाया जाता है। और फैमिली है ग्रेमिनी फैमिली। ये इसका वर्गीकृत स्थिति है बैंथम एंड हुकर के क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग। ग्रेमिनी फैमिली के लाक्षणिक गुणों की बात करते हैं Salient features की बात करते हैं तो इसमें जो इस फैमिली में आने वाले जो सदस्य हैं, जो पादप हैं, वो शाक या शुभ प्रकार के होते हैं, हर्ब्स और श्रब प्रकार के होते हैं with hollow internodes and jointed stem. जो जो पर्व संधियाँ होती हैं वो खोखली प्रकार की होती हैं और जो नोड्स होते हैं वो ठोस प्रकार के होते हैं, सॉलिड प्रकार के होते हैं। उसके अलावा जो स्टेम होते हैं वो जॉइंटेड होते हैं, जॉइंटेड स्टेम पाया जाता है। पत्तियाँ जो इसमें होती हैं सरल होती हैं, सिंपल प्रकार की होती हैं, द्विपंक्तिक पंक्तिक होती हैं और पर्ण आच्छाद पाया जाता है। पर्ण आच्छाद व पटल में विभाजित होने के कारण दोनों की जो संधि स्थल होता है उस पर एक अतिवृद्धि पाई जाती है, जिसको कि लिग्यूल कहा जाता है या जीविका उपस्थित होती है। फ्लावर जो होता है इसमें रिड्यूस होता है, enclosed in lemma and pilea. इसमें तुष पाया जाता है, ग्लूम प्रेजेंट होता है जो कि सहपत्र को निरूपित करता है। इसके अंदर लेमा व पेलिया उपस्थित होते हैं और फ्लावर का जो अक्ष होता है उसके अक्ष में एवरंत एक व्यास सम्मित या द्विलिंगी या एकलिंगी पुष्प उपस्थित होता है। पुंकेसरों की जो संख्या होती है लगभग तीन होती है और फ्री होते हैं, मुक्त दोले प्रकार के होते हैं। जायांग जो होता है वो त्रिअंडपी प्रकार का होता है, ट्राइकार्पेलरी होता है, संयुक्तांडपी होता है, एक कोष्ठकीय पराइटल भित्तीय बीजांडास पाया जाता है। वर्तिका दो होती है एवं वर्तिकाग्र पिच्छकी प्रकार का होता है और इसमें जो फल होता है वो अस्फुट अस्फुटनशील कैरियोप्सिस प्रकार का फल पाया जाता है। तो ये सभी ग्रेमिनी या poaceae family के लाक्षणिक गुण है, उसके Salient features हैं। इसके डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं, हैबिट एंड हैबिटेट की बात करते हैं तो पादप जगत का एक बड़ा कुल है। इसमें लगभग तीस छः सौ साठ जीनस और लगभग दस हज़ार जातियाँ पाई जाती हैं पूरे विश्व के अंदर। भारत में अगर इसके डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो भारत में लगभग दो सौ टू थर्टी नाइन जीनस और लगभग ग्यारह सौ पचास स्पीसीज़ या जातियाँ पाई जाती हैं। और ये शुष्क और एवं आर्द्र स्थितियों में वह समुद्र तल से लेकर हिमालय तक की ऊंचाई तक ग्रेमिनी फैमिली के प्लांट्स पाए जाते हैं। ये शाखीय होते हैं, शाखीय प्रकार के होते हैं, एक वर्षीय बहुवर्षीय शाख होते हैं। उदाहरण के लिए जैसे दूब हो गई, साइनोडॉन, ओराइजा सटाइवा, चावल, गेहूँ, ट्रिटिकम एस्टिवम, जौ, तो ये सभी प्रकार के जो सब पादप हैं ये बहुवर्ष एक वर्षीय शाक होते हैं। उसके अलावा इसमें कुछ श्रब श्रब भी पाए जाते हैं, जैसे बैम्बूसा, बांस, ये कुछ जातियाँ हैं जो कि थोड़े लंबे वृक्ष होते हैं। इसमें जो रूट पाई जाती है, अपस्थानिक जड़, अपस्थानिक जड़ें पाई जाती हैं। गन्ने में जो अवस्तंभ मूल पाई जाती है जो कि तने को आधार प्रदान करती है। स्टेम, poaceae family के पादपों में जो स्टेम होता है उसमें बहुत अधिक डाइवर्सिटी पाई जाती है, विविधता पाई जाती है। स्टेम इरेक्ट प्रकार का होता है, वायवीय होता है, प्रोस्टेट प्रकार का होता है, शांत प्रकार का अथवा विसर्पी ट्रेलिंग प्रकार का, और कुछ सेंटीमीटर से लगभग सौ मीटर तक लंबा हो सकता है। इसमें जो पाद जो स्टेम होता है वो भूमिगत होता है, चिरस्थायी प्रकंद द्वारा पौधों की वृद्धि होती है। तो इसके अलावा इसके जो मुख्य अक्ष के आधार से कलिकाएँ विकसित होती हैं और उन कलिकाओं से नए प्रोह या तल शाखाओं की वृद्धि, नए प्रोह या तल शाखाओं में वृद्धि करते हैं। शाखाएँ जितनी नज़दीक विकसित होती हैं पादप उसी के अनुरूप घने समूह में या छितरे हुए वृद्धि प्रदर्शित करते हैं। और जो ट्रिटिकम या बैम्बूसा आदि में जो के तने में जो पर्व संधि होती है, जो इंटरनोड्स होती हैं, वो खोखले प्रकार की होती हैं, पर्व लंबे होते हैं और खोखले होते हैं। और इस इस प्रकार जो जोड़युक्त स्वरूप बनता है वह पलाल अथवा कलम कहलाता है। कुछ वंश जैसे कि जिया में, जिया मेज में, एंड्रोपोगोन आदि में जो पर्व पर्व संधियाँ दोनों ही सॉलिड प्रकार की पाई जाती हैं। नोड्स और इंटरनोड्स दोनों ही सॉलिड होते हैं। सामान्यतः सामान्यतः poaceae family में जो इंटरनोड्स होते हैं वो खोखले प्रकार के होते हैं और जो नोड्स होते हैं वो सॉलिड प्रकार के पाए जाते हैं।
तने पर कुछ सून पर्व संधि दो प्रकार से बनती हैं। पर्णाच्छाद की वृद्धि से बनती हैं, उसके अलावा कलम के आधार पर संधि के ऊपर की ओर की जो कोशिकाओं के अतिवृद्धि से शून्यता विकसित होती है। पत्तियाँ जो होती हैं poaceae family के अंदर सरल प्रकार की होती हैं, सिंपल होती हैं, एकांतरित होती हैं, अल्टरनेट प्रकार की लीव्स पाई जाती हैं तथा पर्ण आच्छाद में पर्ण पटल में विभाजित होती हैं, द्विपंक्तिक होती हैं। पटल पटल या लैमिना व पर्ण आच्छाद के संधि स्थल पर एक अतिवृद्धि पाई जाती है, जैसा कि हमने Salient features में ही बात की थी, उसको लिग्यूल या जीविका कहा जाता है। बैम्बूसा में ये संरचना या लिग्यूल अनुपस्थित होता है, एब्सेंट होता है, क्योंकि उसमें पर्ण आच्छाद के स्थान पर पूर्ण रूप से विकसित पर्णवृंत पिटियोल पाया जाता है। पर्ण आच्छाद पर्व संधि से जुड़कर पर्व को अतिव्यापित कर नलिका के रूप में घेरे रहता है और जो पर्व संधि को सुरक्षा प्रदान करता है। पत्तियों का के आकार विन्यास में भी बहुत अधिक डाइवर्सिटी या विविधता पाई जाती है। इसमें पत्तियाँ रेखीय प्रकार की, रेखीय भालाकार, लीनियर लैंसियोलेट प्रकार की अथवा चौड़ी अथवा चौड़ी बाणाकार प्रकार की पाई जाती है। पर्ण विन्यास प्रबलित सवल सवलित अथवा समतल समवलित होता है। तो इस प्रकार की पत्तियाँ पाई जाती हैं poaceae family के पादपों के अंदर। इसमें जो सिरा विन्यास पाया जाता है वो समानांतर सिरा विन्यास पाया जाता है। इन्फ्लोरेसेंस poaceae family में विशेष प्रकार का इन्फ्लोरेसेंस पाया जाता है। यौगिक प्रकार का कंपाउंड प्रकार का पुष्पक्रम पाया जाता है, जिसकी इकाई जो होती है, यूनिट जो होती है, स्पाइका होती है, स्पाइकलेट होती है।